Good morning everyone, welcome back to my channel Uma sweet home vlog. तो कैसे हैं आप लोग? और सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये ब्लॉग की स्टार्टिंग हो रही है इस समय दस बज गए हैं और दस बजे का टाइम हो रहा है। तो घर के लगभग मेरे सारे काम मतलब हो चुके हैं और बाकी किचन का भी मैंने सारा काम कर लिया था, क्योंकि मॉर्निंग में अगर जल्दी उठ जाओ तो सारे काम टाइम से हो जाते हैं। और मेन ये होता है कि अगर आपके बच्चे स्कूल टाइम से चले जाते हैं, हस्बैंड चले जाते हैं, तो फिर उसके बाद ये होता है कि घर का जो काम होता है वो करना थोड़ा आसान हो जाता है और ज़्यादा, और जो घर के काम होते हैं फटाफट से जल्दी से हो जाते हैं। तो फिर आठ बजे वो लोग चले गए थे, उसके बाद फिर मैंने जो घर का और काम था वो करा और बाकी किचन और सारा काम मतलब मैंने किचन का भी सारा काम कर लिया है, क्योंकि आज मुझे करनी है किचन की हाँ, जो चिमनी है उसकी deep cleaning. तो इसलिए मैंने घर का सारा काम जो है वो टाइम से ही निपटा लिया था, आ, क्योंकि ये सब कामों में थोड़ा सा टाइम लगता है और इनके लिए फिर अलग से पहले ही सोचना पड़ता है कि आज जो है ये चीज़ करेंगे या आज ये करेंगे। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, क्योंकि अगर मुझे कुछ काम अलग से करना होता है तो फिर उसके लिए पहले से मैं मेरी प्लानिंग हो जाती है कि कल मुझे इस तरीके से ये करना है या कल मुझे किचन का ये काम करना है। तो फिर जो किचन की चिमनी है वो गंदी हो रही थी, और वैसे तो मैं अपनी चिमनी साफ़ करते रहती हूँ, लेकिन फिर भी ये होता है कि deep cleaning हम लोग रोज़ नहीं करते हैं, और यही होता है कि कभी पंद्रह दिन में या कभी तो महीने भर में भी हो जाती है, और रोज़ रोज़ deep cleaning का टाइम होता नहीं है। तो इधर ये कमरा जो था थोड़ा मेरा बिखरा हुआ था, तो मैंने ये कमरा भी सही कर दिया है, और बाकी जो और काम है वो छोटे मोटे से वो भी मैंने घर के सारे कर दिए थे। तो इसके बाद फिर मेन ज़्यादा यही होता है आजकल जो बिस्तर है वो भी इस समय मैंने बाहर ही रख दिया है, क्योंकि फिर बाहर ही निकला हुआ था वो बाहर ही रख दिया था इसलिए। और इस तरीके से अगर उसे थोड़ा सा अरेंज करके रख दो तो थोड़ा सा देखने में अच्छा लगता है, और वैसे अगर एक के ऊपर एक रख दो तो फिर वो थोड़ा सा अजीब सा लगता है देखने में, तो इसलिए मैंने उसको इस तरीके से ही रख दिया था। और उसके बाद बाकी ये कमरा था थोड़ा सा जो फैला हुआ सामान था, तो ये भी मैंने यहाँ पे सही कर दिया है। और उसके बाद आ गई हूँ मैं किचन में। तो ये है मेरी किचन की चिमनी। तो जो किचन की चिमनी है वो कुछ इस तरीके से हुई है। और वैसे डेली डेली तो मैं इसकी क्लीनिंग ऐसे करती हूँ कि जैसे मैं टिश्यू पेपर पकड़ती हूँ और टिश्यू पेपर से मैं जिस समय किचन की जो क्लीनिंग करती हूँ, जिस समय मैं काउंटर टॉप साफ़ करती हूँ, तो उस समय मैं टिश्यू पेपर से जो इसमें ऑयल लगा होता है वो भी साफ़ कर देती हूँ। और बाकी फिर पंद्रह दिन में या महीने भर में आ, मतलब मैं इस तरीके से इसकी सफाई करती हूँ। तो आज जो है मैं इसी तरीके से आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो पहले मैंने क्या किया है कि जो इसके पैनल होते हैं वो मैंने निकाल दिए हैं, और सिंक में मैंने एक पॉलीथीन ली है प्लास्टिक की, तो उससे मतलब मैंने उसे इसमें लगा दिया है जिससे कि जो पानी है इसमें इकट्ठा रहे, और गर्म पानी जो है खौलता हुआ सा वो मैंने इसमें लिया है। और उसके बाद मैंने इसमें सर्फ डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने ब्रश से इसको रगड़ लिया है, और जिससे कि मतलब थोड़ी देर में जब इसे साफ़ करेंगे तो फिर ये एकदम से साफ़ हो जाएगी जो इसकी चिकनाई है। और तब तक हम जब तक ये भीगते हैं तब तक हम इधर एक सॉल्यूशन बना लेते हैं। तो ये मैंने लिया है बेकिंग पाउडर और इसमें मैंने लिया है सिरका।
उसके बाद मैं एक चम्मच इसमें विम जेल ले लूँगी और उसके बाद फिर इसको मिक्स कर लूँगी। और मिक्स करने के बाद फिर ब्रश की हेल्प से हम लोग जो चिमनी के अंदर वाला एरिया होता है उसकी सफाई कर देंगे, क्योंकि वहाँ पर भी ऑयल लगे रहता है और बहुत ज़्यादा चिकनाई रहती है वहाँ पर। तो इस तरीके से ये सॉल्यूशन से एकदम से साफ़ हो जाता है। और ब्रश की हेल्प से जो है एकदम से जो इसके इधर बटन होते हैं वो उसके आसपास चिकनाई रहती है तो वो भी एकदम से साफ़ हो जाती है। और एक चीज़ आप ज़रूर करें, पहले इसका जो प्लग है वो निकाल दें। मैं तो निकालना भूल गई हूँ और इस समय मुझे वीडियो में भी दिख रहा है, और लेकिन मैंने उस समय निकाल दिया था, मुझे एकदम से ध्यान आया कि इसका प्लग निकालना है। तो सबसे पहले जो है चिमनी की सफाई करने से पहले उसका जो प्लग है वो निकाल दें। और इस तरीके से मैंने इसका प्लग भी निकाल दिया था, एकदम से मुझे याद आ गई कि मैंने प्लग निकाला नहीं है। और उसके बाद फिर जो है ब्रश की हेल्प से इसके अंदर वाला जो एरिया होता है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चिकनाई रह जाती है, तो फिर वो साफ़ कर लेंगे। और ब्रश से इसके जो कोने हैं एकदम से साफ़ हो जाते हैं, क्योंकि ब्रश एकदम से कोने कोने में पहुँच जाता है। और जो तार वाला जूना होता है एकदम से कोने में पहुँच नहीं पाता है, तो तार वाले जूने से एकदम से जल्दी से साफ़ हो जाता है। जो पैनल के आसपास वाला एरिया होता है जहाँ पे थोड़ा सा गंदगी रहती है दिखने में और ऑयल ही ऑयल दिखता है वहाँ पे, तो एकदम से साफ़ हो जाता है। और बाकी जो इधर शीशे वाला हिस्सा है तो वहाँ पे मैं ये इस जूने का यूज़ नहीं करती हूँ, क्योंकि उसमें स्क्रैच आ जाते हैं। और वहाँ पे सॉफ्ट वाला जो स्कॉच ब्राइट होता है उसी से साफ़ कर लेती हूँ। और इस तरीके से मैंने जो है कोने कोने इसके साफ़ कर दिए हैं चिमनी के। और जो चिमनी के बाहर वाला पोर्शन होता है ये तो साफ़ ही रहता है, क्योंकि इसमें तो हम कपड़ा मारते रहते हैं और ये एकदम से साफ़ रहता है, ज़्यादा गंदा भी नहीं होता है। लेकिन जो मेन होता है वो होता है अंदर वाला हिस्सा, क्योंकि अंदर वाला पोर्शन होता है तो वो ही ज़्यादा गंदा रहता है, इसमें ज़्यादा ऑयल उसी में रहता है। तो उसके बाद अब हम सफाई करेंगे जो इसके पैनल हैं इसकी, क्योंकि इसके अंदर इतना ज़्यादा ऑयल भरे रहता है कि ये एकदम से साफ़ होता नहीं है। तो फिर मैंने जो ये वाला सॉल्यूशन है यही ले लिया इसमें, और ब्रश से जो है वो मैं इसे भी साफ़ कर रही हूँ यहाँ पे। तो एकदम से ब्रश से, ब्रश भी बहुत अंदर इसमें पहुँच नहीं पा रहा है, तो पहले मैं थोड़ा सा ब्रश से साफ़ करूँगी और उसके बाद जो तार वाला जूना है उससे साफ़ करूँगी, क्योंकि वो एकदम से कोने कोने इसके अंदर तक पहुँच जा रहा था। तो उससे सफाई करना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जा रहा था। तो यही है चिमनी की सफाई, और हम आराम से अपने घर पे कर सकते हैं, क्योंकि अगर आप बाहर से किसी को बुलाएंगे तो काफ़ी मतलब इसके रेट भी ज़्यादा रहते हैं, क्योंकि अगर पाँच सौ या हज़ार रुपये तो इसकी सफाई, चिमनी की जो सफाई है उसके रेट होते ही हैं। लेकिन हम आराम से घर पे इसकी सफाई कर सकते हैं, बस थोड़ा सा टाइम लगता है, टाइम भी बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, मुश्किल से बीस या पच्चीस मिनट लगते हैं इसकी सफाई करने में, और आप आराम से इसकी सफाई कर सकते हैं। और बाकी अगर बहुत ज़्यादा दिनों में आप करेंगे इसकी सफाई तो बहुत ज़्यादा गंदा हो जाता है, तो वो पंद्रह दिन में या एक महीने में इसकी सफाई करते रहनी चाहिए। और बाकी तो आपके ऊपर डिपेंड रहता है कि आप कितनी जल्दी जल्दी इसकी सफाई करते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा बहुत जल्दी तो वो हो नहीं पाता टाइम इतना करने का। और उसके बाद मैं यहाँ पे गर्म पानी का ही यूज कर रही हूँ, तो गर्म पानी से ही मैंने मतलब इसे साफ़ कर लिया है।
तो चिमनी की सफ़ाई बहुत ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है तो आप इसे खुद भी अपने आप कर सकते हैं। और ऐसा नहीं है कि इसके लिए आपको किसी को बुलाना पड़ेगा या वो चिमनी की सफ़ाई करेगा, क्योंकि मैं देखती हूँ बहुत से लोग मतलब ये होता है कि चिमनी की सफ़ाई करने के लिए बुलाते हैं और फिर उन्हें पानी भी देना पड़ता है, सब कुछ तो हमें देना ही पड़ता है तो इससे अच्छा तो हम अपनी चिमनी की सफ़ाई खुद ही ना कर लें और बहुत ज़्यादा इसमें मेहनत भी नहीं लगती है, आराम से हो जाता है। तो देखिए बहुत ही कम मेहनत में एकदम से मेरी कोई ज़्यादा मेहनत इसमें नहीं लगी है और आराम से जो इसके पैनल है वो बिल्कुल से चमक गए हैं। तो इस तरीके से फिर मैंने ये जो दूसरा वाला है इसे भी साफ़ कर दूँगी मैं, क्योंकि गर्म पानी से और जो सॉल्यूशन है उससे एकदम से साफ़ हो जाता है, बहुत ज़्यादा मेहनत इसमें लगती नहीं है। और ये वाले भी साफ़ हो चुका है। और उसके बाद जो सिंक में इधर मैंने थैली लगाई थी उसे भी निकाल दूँगी, जिससे कि सारा पानी जो है उसका निकल जाएगा ये, और सिंक भी हमारा साफ़ हो जाएगा। और चिमनी साफ़ करने से दो फ़ायदे हो गए, हमारा सिंक भी एकदम से चमक गया है क्योंकि उसमें भी बार बार गर्म पानी गया है और जो उसका पाइप है उसमें भी गर्म पानी बार बार गया है और इससे वो भी साफ़ हो गया है। तो फिर चिमनी की सफाई के साथ साथ सिंक की सफाई भी हो गई है अच्छे से। और उसके बाद फिर इधर जो इसके पैनल है वो मैं अच्छे से पोंछ दूँगी सूखे कपड़े से, पानी क्योंकि सारा निकल चुका है। और उसके बाद इस तरीके से इसको मैं फ़िट कर दूँगी दोनों को। और सूखे कपड़े से इसको चारों तरफ से मैं पोंछ लूँगी। और अब का चिमनी जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी सी दिख रही है, काफ़ी ज़्यादा चमक रही है। और वैसे और दिन ये होता था थोड़ा बाहर से ही बस टिश्यू पेपर से इसका ऑयल है वो साफ़ करती थी मैं। और बाकी आज तो मैंने इसकी बहुत ज़्यादा deep cleaning कर दी है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है चिमनी, बिल्कुल चमक रही है। और उसके बाद फिर इधर जो मेरा गैस स्टोव था वो भी गंदा हो गया था क्योंकि जो सॉल्यूशन मैंने लगाया था तो वो थोड़ा सा नीचे भी गिर गया था, तो इस वजह से फिर मैंने इसको भी साफ़ कर दिया है। और बाकी अभी मैं आपको दिखाती हूँ चिमनी, ये है हमारी चिमनी। तो इस तरीके से कितनी क्लीन लग रही है एकदम से, तो क्योंकि अपने हाथ से करी है तो और ज़्यादा अच्छा लगता है कि हमने अपने हाथ से <laughs> चिमनी की क्लीनिंग करी है और इतनी ज़्यादा मतलब ये साफ़ हो रही है। तो आप अपने हाथ से कर सकते हैं अपने घर की जो चिमनी है उसकी सफाई आराम से। और चिमनी की लाइट जला के भी मैं आपको दिखाती हूँ कि जो इसके आसपास वाला जो एरिया है वो भी कितना ज़्यादा साफ़ हो गया है, क्योंकि वहाँ पे भी बहुत ज़्यादा ऑयल लगा हुआ था। तो ये है हमारे किचन की चिमनी की सफाई, जिसे मैंने 20 से 25 मिनट में कर दिया था और बहुत ज़्यादा टाइम मेरा लगा नहीं था। और क्योंकि अपने हाथ से सफाई करी है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा भी लगता है कि हमने खुद अपने घर की मतलब चीज़ों की सफाई करी है। तो ये था मेरा आज का वीडियो, I hope आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पे नए आते हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर से बताना कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। तो मैं मिलूँगी आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।